नमश्कार आपका अक्षता क्लासिस में स्वागत है आज हम रामधारी खंड एक की प्रतिलेखन संख्या 6 की डिक्टेशन करेंगे जिसकी स्पीड शाट शब्द प्रतिमिनट के हिसाब से होगी आपकी डिक्टेशन अगले 5 सेकंड में शुरू होगी फाइफ फोर थ्री टू वन श्टार्ट उपाध्यच महोदे तब उन लोगों को कुछ आसा हुई की हम लोग भी उसी तरह चल सकते हैं जिस तरह से पहले चल रहे थे लेकिन अभी हाल में जो चुनाओं हुआ उससे देश के धनिकों के मन में बड़ा संदेह पैदा हुआ हुआ कि इस चुनाओं के बाद उनकी इस्तिती वैसी नहीं रहेगी जो अब तक चली आती रही है। गरीबों और अमीरों के बीच में अब तक जो बहुत बड़ा अंतर चला आ रहा था। उसको अब तेजी से दूर करने का प्रयत्न किया जाएगा। स्रीमान मैं आपका बहुत ही आभारी हो जो आपने सदन में चालू वर्स के बजट पर अपने विचार प्रकट करने का अवशर दिया है। मैं इस बजट का समर्थन करना चाहता हूँ। स्रीमान मैं सबसे पहले अपने दल के नेता प्रधानमंत्री को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ। कि उनके नित्रत्त में देश में कांग्रेस दल को इस पश्ट बहुमत मिला। और इसके फलसरूप यहां पर केंद्र में एक ऐसी सरकार का गठन हुआ जो की देश में वास्तों में समाजवाद लाना चाहती है। मैं वित्मंत्री जी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ। कि लोकसभा के मध्यावदी चुनाओं में जनता द्वारा कांग्रेस दल को जो आदेश दिया गया था उन्हें इसमरण है और वह तन मन धन से उसका पालन करना चाहते है। वह आदेश था देश में समाजिक और आर्थिक विश्मता दूर करने का। देश से गरीबी, बेकारी और बिरोजगारी को हटाने का। और देश के जो पिछडे हुए हिस्से हैं उनका पूरा विकास करने का। साथ ही साथ इस बात का भी आदेश था कि देश के अंदर इस प्रकार की समाजिक और आर्थिक विश्था पैदा की जाए। जिसके अंतरगत जनता सोसर से मुक्त हो सके। स्रीमान यह ठीक है कि देश में क्रसी के छेत्र में उत्पादन में ब्रद्धी हुई है। परंतु इसके साथ ही साथ यह भी दरश्टी में रखना चाहिए की लागत में भी पूरी व्रद्धी हुई है। इसके लिए अवश्यक है की सिचाई के साधन बढ़ाए जाए। और अधिक उन्नत बीजों का प्रयोग किया जाए। आज क्रसकों को क्रसी के यंत्र मिलने में बहुत कठनाई हो रही है। जैसे छोटे छोटे ट्रेक्टरों का देश में बड़ा आभाव है। उनके बनाने के लिए सीग्र नए कारखाने खोले जाएं। जिससे क्रसकों को जल्द से जल्द ट्रेक्टर मिल सके। देश तभी प्रगती करेगा। हमारा ऐसा विश्वाश है। किशन कम्ट्रीट हो गई है। थेंक यू।